अलो फ्रेंड विल्कम टू माई यूटूब चैनल डिकेलाइफर स्टडी में आपका स्वागत है फ्रेंड आज हम 10th क्लास का मैत का बहुती महत्पूर्ण सब्जेक्टिव के साथ आ हैं जो आने वाले बोड एक्जाम के लिए काफी ही इंपॉंट इंट रहे तो प्लीज फ् में नहीं देखें हैं तो प्लीज फ्रेंड हमारे चैनल में जाकर आप इसका थेल्सपर में देख सकते हैं तो चलिए फ्रेंड देखते हैं तो चलिए फ्रेंड देखते हैं तो चलिए फ्रेंड देखते हैं अगर आप इसे पीडिएफ लेना चाहते हैं तो हमारे टेलिगर कि एक रेखा किसी तिर्भुज की दो भुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित कर तो वह तीसरी भुजा के समनांतर होती है तो जैसा कि प्रस्ण में दिया हुआ रहेगा फ्रेंट कि यदि एक रेखा किसी तिर्भुज की दो भुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित करे तो वह तीसरी भुजा के समनांतर होती है यहाँ प्रस्ण दिया हुआ रहेगा आपको यहाँ से लिखना पड़ेगा जैसा कि बता रहा है तो चलिए फिरेंट देखते हैं यहाँ पर देख सकते हैं दिया गया है आपको एक तिर्भुज बनाना है देख रहा है यहाँ पर तिर्भुज A, B और C और D और E इसके समनांतर है यहाँ पर देख सकते हैं जैसा लिखा हुआ है तिर्भुज A, B, C में जिनका भुजा A, B तथा A, C को करमस D तथा E के पर समानुपाती D तथा E पर समानुपाती विभाजित करती हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं समान अनुपात में D, E और B, C विभाजित कर रही है तो जैसा कि तो नीचे में देख़ें फ्रेंट यहाँ पर देख सकते हैं कि AD बटा DB यानि देख सकते हैं कि हम कह सकते हैं इसको कि AD बटा DB और AE बटा EC देख सकते हैं दोनों तरफ से बड़ाबर है दोनों AD बटा DB और AE बटा EC दोनों बड़ाबर है तो नीचे में देख सकते हैं फ्रेंट यहाँ पर देखिए सीध करना है कौची सीध करना है BC लम है DE पर देख सकते हैं यह लम का साइन है BC लम है DE पर और देख सकते हैं फ्रेंट यहाँ पर रचना रचना में यहाँ पर देख सकते हैं कि D से E तक मिलाया जो DE BC पर लम है यहाँ पर देख सकते हैं D से E तक मिलाया जो VE, sorry, DE, BC पर लम है, तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर फिगर में देख सकते हैं, DE है जो BC पर, BC पर लम है, जैसा कि, तो चलिए फ्रेंड, नीचे उत्पती या कार्य भी कह सकते हैं, तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं, AD बटा DB, sorry, AD बटा DB, बराबर AE बटा EC, हम इसको समीकरन फर्स्ट माल लिए यहाँ पर देख सकते हैं देख सकते हैं यहाँ पर हम इसको समीकरन फर्स्ट माल लिए और ad बता bd बराबर ae बता ec को समिकरन 2 माल लिए तो चलिए फ्रें नीचे देखते हैं नीचे में देख सकते हैं समिकरन एक तथा समिकरन 2 से चलने पर तो देख सकते हैं ae तो यहां पर देख सकते हैं ad बता bd और ad बता bd इसको हम काट भी सकते हैं देख सकते हैं यहां पर दोनों सेम है तो दोनों कट गया और यहां पर देख सकते हैं ae बता ec और ae बता ec तो यहां पर देख सकते हैं एगो में, ae बटा ec, बराबर ae डास ec, तो देख सकते हैं, यहाँ पर नीचे में देख सकते हैं, कि दोनों तरफ एक जोरने पर, जो ae पलस एक बटा ec, बराबर ae पलस एक बटा ec, यहाँ पर देख सकते हैं, कि दोनों में एक जोरने पर, एक को जोर दिये हैं, तो इसका नी हम लिए हैं नीचे एक रखकर EEC और AE पलस EC बराबर AC बटा EC देख सकते हैं तो इसलिए अब नीचे नीचे में देखिए नीचे में दिया गया है यहां पर देख सकते हैं EC बराबर E-C तो यहां पर हम लिख सकते हैं देखिए फ्रेंट हमारे लाइक करिए और वीडियो को share करिए ताकि जो भी माई 10th class का latest update वीडियो बना आप तक पहुचता रहा है और 10th class में आने वाले 2021 में आपको बहुत ही जवर्दस सपलता मिले तो चलिए फ्रेंट देखते हैं यह तभी संभब हैं जब विंदू E तथा E- एक दूसरे के अंत हैं तो यहाँ पर हम लीज सकते हैं कि BC लंहें DE पर हो सकती है तो चलिए फ्रेंट आज की लिए इतना ही प्रूब्ड हो गया है यहां पर देख सकते हैं प्रेंजश वीडियो में हम फिर से पाइथागोरस पर्में का प्रेंज़ कर आएंक तो प्लीज फ्रेंट अगर आप हमारी चैनल पर पाली बार विजिट कर रहा है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल एकन को दवाना ना भूले ताकि जो भी मैं टेंथ करास का लेटेस अबडेट विडियो बना आप तक पहुंचता रहा है और आने वाले बोर्ड एक्जाम में आपको सहाथा मिले तो चलिए फ्रेंट आज के लिए इतना ही तब तक के लिए टेकन बाई